हेलो एवरीवन, मैं Pooja Chaudhary Khushi makeovers से वेलकम टू my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक पार्टी हेयर स्टाइल जो बहुत ही ब्यूटीफुल है, बट उसको देखने में ऐसा लगता है कि हम लोग बहुत मुश्किल है करना, नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये हेयर स्टाइल बहुत ज़्यादा इन है इस टाइम। तो देखिए मैं आप लोगों को कितने सिंपल तरीके से आज बताऊंगी। तो सबसे पहले हम लोगों को जिनके भी बालों में करनी है उनके बालों में हम लोग क्रम्पिंग कर लेंगे, और इसके लिए क्रम्पिंग थोड़े ज़्यादा बालों में चाहिए, मतलब हम एयर टू एयर पार्टिंग में क्रम्पिंग करते हैं उससे थोड़ा ज़्यादा बाल चाहिए। उसके बाद हम लोगों ने देखिए सेंटर पार्टिंग कर ली। सेंटर पार्टिंग के बाद हमने आगे के बालों को छोड़कर बीच में बिल्कुल सर के बीचों बीच एक चोटी बनाई है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर हम लोग देखिए चोटी बना ली हम लोगों ने। उसके नीचे हम लोगों ने जो है वो एक फिलर फिल करा है। उसके बाद जो चोटी बनाई थी उस उन बालों को उस फिलर के ऊपर से डाल दिया। ये थोड़ी सी तैयारी है जिसको हमें स्टेप बाय स्टेप करना है। एकदम से हम लोग आ, इस हेयर स्टाइल को नहीं कर पाते हैं, थोड़ा सा हम लोगों को तैयारी करनी पड़ती है। तो तैयारी किस तरीके से करनी है देखिए, पीछे हम लोगों ने पोनी बना दी, उन पोनी के बालों को फिलर के ऊपर को डाल दिया। अब जो ये आगे के बाल हैं इसमें हमें पफ बनाना है, बट पफ पफ भी आ, किस तरीके से बनाना है कि हम लोगों को वहाँ पे आ, वो भी पिन नहीं लगानी, ओनली फॉर जूड़ा पिन लगानी है, क्योंकि चोटी जो है वो हमारी काफ़ी आगे है, तो हम लोगों को जूड़ा पिन लगाने में आ, बिल्कुल आसानी रहेगी और वो भी पिन लगाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत। तो देखिए हम लोगों ने जो है वो इस तरीके से एक पफ बना लिया है। इस पफ में अब हम लोग लाइनिंग बनाएंगे बहुत ईजीली, फिंगर की हेल्प से, बहुत पतली पतली, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप पूरा हेयर स्टाइल देखिएगा, बहुत क्विकली हो जाता है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आती है। और देखिए लाइनिंग हम लोगों ने बना दी और फिर उसके बाद अब हम लोगों ने वो भी पिन लगाई है, बहुत मुश्किल से लगा बट लग गई थी। तो आप भी थोड़ा इस तरीके से ही आप लोगों को करना पड़ेगा। देखिए बीच में हम लोगों ने पफ बना दिया था, पफ में लाइनिंग बना दी। अब हम लोग साइड से बाल ले रहे हैं, क्योंकि अगर हम इतने सारे बाल लेते तो हो सकता था हमारी जो है वो पफ पूरा कंप्लीट नहीं हो पाता। तो इसमें सबसे ज़्यादा जो है वो जूड़ा पिन का काम है कि आप लोगों को हर जगह जूड़ा पिन ही यूज़ करनी पड़ेगी, और बाद में इसको मजबूत करने के लिए इस हेयर स्टाइल को हम लोगों को वो भी पिन लगानी है, बट वो बाद में लगानी है, ठीक है। तो देखिए हम लोगों ने थोड़े से बाल इधर से लिए और इस पफ के साथ में ही हम लोगों ने जोड़ दिए, और उसके बाद इसमें भी हम लोगों ने लाइनिंग बना दी। अब ये बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि हमने साइडों का बाल अलग से लिया था, जबकि हमने दोनों तरफ का बाल अलग अलग से लिया था। और देखिए आप लोग देख सकते हैं जहाँ पर भी हमारी पोनी थी और आगे पफ आ गया, पीछे पोनी आ गई, पोनी के ऊपर वो बाल चले गए और उसके ऊपर हम लोगों ने पफ के पीछे की साइड में एक टियारा लगा दिया जो बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। और ये हेयर स्टाइल बहुत ही सिंपल है, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, बट क्या है इसको करने की टेक्निक आनी चाहिए। हमें हर काम स्टेप बाय स्टेप करना है, एक साथ बिल्कुल भी नहीं करना है, और मैसी तरीके से ये नहीं हो सकता। थोड़ा सा करने वाला जो है उसके हाथ में फिनिशिंग का होना बहुत ज़रूरी है, और हेयर स्टाइल वो पहले से करता होगा तो उसको बहुत ईजिली हो जाएगा। तो इसकी बार बार प्रैक्टिस कीजिएगा अगर आप अपने पार्लर में करना चाह रहे हैं तो। तो देखिए हम लोगों ने टियारा लगा दिया। टियारा लगाने के बाद जो ऊपर के बाल थे हमने उसमें फिंगर से लाइनिंग बनाई थी, और उसके बाद देखिए अब हम लोग जितना भी बाल अब बचा है, अब आप सोच लीजिए कि जितना भी बाल बचा है उन सभी बालों में हम लोगों को कर्ल करना है। चाहे आप प्रेसिंग मशीन से करिए, चाहे आप कर्ल मशीन से करिए, जैसे भी आपको कर्ल करना है, लेकिन हमें इस, इन सभी बालों में आप कर्ल करना है, बट थोड़ा सेपरेट करके करना है। पहले हम लोग नीचे के बाल, जहाँ पर हम लोगों ने पोनी बनाई थी और पफ डाला था, उसके ऊपर के बालों की जो है वो अलग से कर्ल करना है और नीचे के बालों को अलग से कर्ल करना है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग नीचे का कर्ल कर रहे हैं, फिर उसके बाद हम लोग ऊपर का कर्ल करेंगे। तो इस तरीके से जो है वो हमारा काम स्टेप बाय स्टेप होगा और ये करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और हम लोग देखिए पूरे बालों को हम लोगों ने देखिए नीचे के पूरे बालों को हम लोगों ने कर दिया, कितना ब्यूटीफुल लग रहा है, आप लोग देख सकते हैं। अब हम ऊपर के बालों में भी देखिए इसी तरीके से मोटे मोटे कर्ल करेंगे। इसमें बहुत ज़्यादा आपको पतले पतले कर्ल करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि फिर आपके बालों की जो लेंथ है वो कम हो जाएगी। और जो हमारी मॉडल इस टाइम हमने बैठाई हुई है उनका बहुत ही अच्छा बाल है, बहुत ही सुंदर बाल है और कलरफुल बाल है। क्या होता है ना, जब भी हम लोग हेयर स्टाइलिंग करते हैं तो अगर कलरफुल बाल हम लोगों को मिलते हैं तो बहुत ही अच्छे से हमारा जो हेयर स्टाइल है वो शो ऑफ होता है और बहुत ही अच्छे से विजिबल होता है, तो वो देखने में बहुत सुंदर लगता है। इस हेयर स्टाइल को आप लोग इंडो वेस्टर्न ड्रेस पे भी करा सकते हैं, इस हेयर स्टाइल को आप लोग लहंगे वगैरह पे भी करा सकते हैं, इस हेयर स्टाइल को आप लोग रिंग सेरेमनी में करा सकते हैं, वेडिंग में करा सकते हैं, मतलब जैसा भी आप चाहें वैसे इस हेयर स्टाइल को आप वेयर कर सकते हैं। I hope कि ये हेयर स्टाइल आप लोगों को पसंद आया होगा। और काफ़ी लोगों का कमेंट ये भी होता है कि मैम आपका पार्लर कहाँ पर है, तो मैं आप लोगों को बता दूँ मेरा पार्लर है Moradabad यूपी में और Moradabad Ashiyana Phase 1 में मेरा पार्लर है और पार्लर का नाम है Khushi makeover. तो आप लोग बिल्कुल विजिट कर सकते हैं अगर आप Moradabad के आसपास के हैं तो। तो चलिए मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बताइएगा ज़रूर वीडियो कैसी लगी। Bye bye.